हेलो बच्चों, आज मैं आपको क्लास नाइन्थ का डीओई की तरफ से आपको जो दूसरा प्रैक्टिस पेपर मिला है, दो प्रैक्टिस पेपर मिले हैं ना, तो आज हम सेकंड वाला प्रैक्टिस पेपर स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट वाला प्रैक्टिस पेपर में जिसमें तीन सेक्शन थे वो हम तीनों ही सेक्शन कर चुके हैं, ठीक है। सेम Practice Paper 2 भी उसी पैटर्न पे है, आपके पास यहाँ भी तीन ही सेक्शन दे रखे हैं, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी। वैसे ही क्वेश्चन हैं। सेक्शन ए में टोटल आपके पास ट्वेंटी क्वेश्चन हैं जिसमें आपको कोई से भी सिक्सटीन अटैम्प्ट करने हैं। सेक्शन बी में भी आपके पास ट्वेंटी क्वेश्चन है जिसमें आपको कोई से भी सिक्सटीन अटैम्प्ट करने हैं। सेक्शन सी आपके पास केस स्टडी वाला है जिसमें दो केस स्टडी आएंगी, तो टोटल आपको टेन क्वेश्चंस मिलेंगे। इसमें आपको कोई से भी एट क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने हैं, तो टोटल आपके पास हो गए फोर्टी क्वेश्चंस, ठीक है। तो फोर्टी मार्क्स का ही आपका एग्जाम है, वन मार्क ईच है और नाइन्टी मिनट का आपका एग्जाम होगा। सारे ही क्वेश्चंस आपके पास एमसीक्यू आएंगे। सेम जैसे आपका प्रैक्टिस पेपर वन आया है डीओई का क्लास नाइन का, वैसे ही Practice Paper 2 है, ठीक है। तो चलिए फिर आज हम अपना सेक्शन ए कंप्लीट कर लेते हैं, नेक्स्ट क्लास में हम अपना सेक्शन बी करेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर शुरू करते हैं। इंग्लिश मीडियम में हम आज ये पूरा पेपर सॉल्व करने वाले हैं। देखो क्वेश्चन नंबर वन है आपके पास, पहले यहाँ ऊपर देख लेते हैं। ये लिखा आपके पास सेक्शन ए और साथ में लिखा भी है कि सेक्शन ए में टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन हैं जिसमें से आपको कोई से भी सिक्सटीन अटैम्प्ट करने हैं, ठीक है। देखो फर्स्ट क्वेश्चन है, in between two rational numbers there is या आर। दो रैशनल नंबर्स के बीच में क्या एक ही रैशनल नंबर होता है, बहुत सारे रैशनल नंबर होते हैं, या बहुत सारे इरेशनल नंबर होते हैं, या एक ही इरेशनल नंबर होता है। तो देखो दो रैशनल नंबर्स के बीच में ना हमेशा बहुत सारे रैशनल नंबर्स होते हैं, तो इसका आंसर आ जाएगा आपके पास बी। क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। कह रहे which of the following is equal to x square. बताओ इन चारों में से एक्स स्क्वायर के बराबर कौन सा है। तो आप क्या करो, इसमें लॉ ऑफ एक्सपोनेंट लगा दो। जैसे यहाँ आप देख रहे हो बेस सेम है तो जो पार्ट्स हैं वो क्या हो जाएंगी, माइनस हो जाएंगी। तो जब आप इसे माइनस करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा सेवन अपॉन सेवन, ये तो कट होके वन आ रहा है, तो इसका मतलब फर्स्ट वाला तो नहीं है। बी वाला देखें तो देखो एक्स की पावर फोर है, अब उसके साथ वन बाय थ्री भी लिखा है, तो पार के ऊपर पार होता है तो मल्टीप्लाई हो जाता है, ठीक है। अब ये रूट के अंदर ट्वेल्व लिखा है, ये छोटे वाला ट्वेल्व, तो ये भी यहाँ आके मल्टीप्लाई हो जाएगा वन बाय ट्वेल्व, ठीक है ना। इसको इससे कट किया थ्री आ गया, तो एक्स की पावर वन बाय नाइन आ गया, तो ये भी एक्स स्क्वायर के इक्वल नहीं है, छोड़ दो इसे। नेक्स्ट सी वाला चेक करो तो एक्स की पावर थ्री है, फिर उसके ऊपर टू बाय थ्री है और रूट हटेगा तो वन बाय टू आ जाएगा, ठीक है। जब छोटे वाले इधर की साइड पे कुछ नहीं लिखा होता है तो इसका मतलब उसमें टू होता है, ठीक है ना। ये इससे कट हो गया, ये इससे कट हो गया, तो फाइनली यहाँ x बचा, लेकिन मुझे एक्स स्क्वायर चाहिए। चलिए लास्ट वाला ही है इसका मतलब, फिर भी चेक कर लेते हैं एक बारी। तो यहाँ टू बाय फोर है, बेस सेम है तो पार्ट्स क्या हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी, तो x की पावर आ गई एट बाय फोर, कट करोगे तो टू आ रहा है, बिल्कुल इसका आंसर आपके पास आ गया डी।
क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आ गए हम। यहाँ पर आपसे क्या कह रहे हैं, any point on the line y is equal to three x is of the form. कह रहा है कोई भी पॉइंट इस लाइन पे होगा तो किस फॉर्म में होगा। देखो यहाँ y is equal to three x दे रखा है, तो अगर मैं यहाँ पर x को a मान लूँ तो y कितना आ जाएगा मेरे पास, थ्री ए आ जाएगा। मैंने x की जगह x की वैल्यू रख दी a, तो x a है तो y थ्री ए होगा। तो ये रहा आपके पास आंसर, x a है तो y थ्री ए है। ठीक है, आपको इसके सॉल्यूशन भी दे रखे हैं, मार्किंग स्कीम में आपको दिखा देती हूँ एक बार। ये नहीं, ये पूरी मार्किंग स्कीम दे रखी है, कहीं कहीं पर आपको हिंट दे रखा है कि कैसे सॉल्व किया हुआ है। ठीक है, बाकी सारे पार्ट्स दे रखे हैं ऑप्शंस कि कौन सा ऑप्शन सही है। ठीक है ना, आप यहाँ से भी अपने आंसर्स को चेक कर सकते हो, जैसा कि अभी हमने किया। क्वेश्चन नंबर थर्ड किया, उसका ए आंसर है, तो देख लो यहाँ पर भी आपको ए ही दे रखा है। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे आ गए। यहाँ आपसे क्या कह रहे हैं, if the coordinates of two point P and Q, आपको P और Q के कोऑर्डिनेट्स दे रखे हैं, then the value of abscissa of P minus abscissa of Q। तो अगर आपको दो पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स दे रखे हैं तो एब्सिसा ऑफ P बताओ और उसमें से क्या करो, एब्सिसा ऑफ Q माइनस कर दो। देखो एब्सिसा क्या होता है, x की ही दूसरी वैल्यू, जो x की वैल्यू होती है उसी का ही दूसरा नाम है एब्सिसा। ठीक है, तो यहाँ पर एब्सिसा ऑफ P है टू, तो टू लिख दिया, ये माइनस का साइन ऐसी है ये वाला। एब्सिसा ऑफ Q की जगह क्या किया, माइनस सिक्स लिख दिया। ठीक है, माइनस माइनस प्लस हो गया, टू प्लस सिक्स एट आपका आंसर आ गया। इसका आंसर आ गया आपके पास सी। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव पे आ गए। कह रहा है if both the coordinates of a point are negative then that points will lie on. अगर दोनों ही कोऑर्डिनेट्स जो है वो नेगेटिव हो, मतलब x की वैल्यू भी नेगेटिव हो और y की वैल्यू भी नेगेटिव हो, तो वो कौन से क्वाड्रेंट में होता है। तो थर्ड क्वाड्रेंट हमारे पास ऐसा होता है जहाँ पर ये वाला जो क्वाड्रेंट है ये ऐसा होता है जहाँ पर x और y दोनों ही नेगेटिव होते हैं, तो इसका आंसर आ जाएगा सी, थर्ड क्वाड्रेंट। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आ गए। Three parallel line intersect at, लिखा ये थ्री पैरेलल लाइंस, तो पैरेलल लाइंस तो कभी भी इंटरसेक्ट नहीं होती ना, इन दो इन के बीच का तो गैप इक्वल रहता है ना, तो intersect at no point of intersection sorry, ये तीनों लाइन कभी भी इंटरसेक्ट नहीं होंगी। क्यों? क्योंकि ये हमारे पास पैरेलल लाइंस है, तो इसका आंसर होगा हमारे पास डी। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन पे आ गए। Which of the following is irrational, बताओ इनमें से कौन सा इरेशनल है। तो इरेशनल नंबर तो वो होते हैं ना जिनका डेसिमल एक्सपेंशन जो है वो non terminating and non repeating होता है, है ना। तो देख के ही पता चल रहा है कि सी वाला पार्ट ऐसा है जिसका डेसिमल एक्सपेंशन नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिपीटिंग है, बाकियों का या तो टर्मिनेटिंग है या फिर नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा सी। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर एट पे आ गए हम। यहाँ आपसे क्या कह रहे हैं, two angles whose sum is equal to one eighty are called. वो दो एंगल जिन एंगल्स का सम 180 होता है उन एंगल्स को क्या कहते हैं, तो उन एंगल्स को हम सप्लीमेंट्री एंगल्स कहते हैं। और जब सम 90 डिग्री होता है तो क्या कहते हैं, तो हम उन्हें कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स कहते हैं। ठीक है, तो ये तो आसान सा क्वेश्चन था, कुछ कोई भी इसमें सॉल्व नहीं करना था। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपके पास, how many linear equation in x and y can be satisfied by x is equal to one and y is equal to two.
बताओ ऐसी कितनी लीनियर इक्वेशन है जो x is equal to one और y is equal to two इस सॉल्यूशन को सेटिस्फाइड करेंगी। ऐसी तो बहुत सारी इक्वेशंस बन सकती हैं जिनका answer x is equal to one और y is equal to two होगा। तो फिर मैं कह सकती हूँ इनफाइनाइटली मैनी इक्वेशंस होंगी, तो यहाँ पर आ जाएगा सी आंसर, इनफाइनाइटली मैनी। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर टेन पे आ गए हम। कह रहे हैं if A B is equal to Q R है, B C is equal to P R है and C A is equal to P Q है, देन तो देखो आपको पता चल रहा है कि दो ट्रायंगल्स की आपको साइड्स दे रखे हैं इक्वल, तो इसका मतलब वो दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होंगे, है ना। लेकिन उन ट्रायंगल्स का नाम कैसे लिखेंगे? जब हमने कॉन्ग्रुएंट वाली वर्कशीट्स की थी उससे रिलेटेड जो आई थी, प्लस चैप्टर भी हमने ये कर रखा है NCERT में, तो हमने उसमें जाना था कि जो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल होते हैं उनका नाम लिखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और किस तरीके से लिखा जाता है वो भी जाना था। चलिए देखते हैं। देखो अब यहाँ पर आपके पास एक ट्रायंगल है ए बी सी, तो मैंने यहाँ पर ए बी और सी बना दिया। दूसरा ट्रायंगल है पी क्यू आर, लेकिन अब आप ध्यान से देखो ए बी जो है वो क्यू आर के बराबर है ये, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया क्यू आर, ठीक है। देन बी सी जो है वो पी आर के बराबर है, तो पी आर के बराबर है बी सी, ठीक है। यहाँ आ गया क्यू आर, तो यहाँ पर पी आ जाएगा। क्लियर है। अब आपको नाम बताने हैं, तो अगर आप देखो यहाँ पर तो जो बी ए है, ये रहा आपके पास बी ए, ठीक है, ये वाली साइड, तो ये किसके बराबर है, ये आर क्यू के बराबर है, ठीक है, तो वही तो लिखा है आर क्यू। उसके बाद ए सी अगर मैं देखूं ये वाली साइड किसके बराबर है, ये क्यू पी के बराबर है, यही लिखा है, तो इसका आंसर आ जाएगा सी। आप सोच रहे होंगे ए बी और डी क्यों नहीं आया, एक बार ए वाला चेक करके देखो, ए बी सी लिखा है, तो जो ए बी है वो पी क्यू के बराबर हो रही है यहाँ पर इसके अकॉर्डिंग। तो अगर आप देखो ए बी, क्या वो पी क्यू के बराबर है, पी क्यू ये है इसके बराबर है, नहीं, वो तो क्यू आर के बराबर है, तो इसलिए ये नाम गलत लिखा हुआ है। ऐसे बाकी के दोनों नाम भी गलत लिखे हैं, सिर्फ सी वाले में नाम सही से लिखा हुआ है, जो उनकी कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स के अकॉर्डिंग ही लिखा हुआ है। क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन पे आ गए हम। यहाँ कह रहा है आपसे यहाँ the semi perimeter of a triangle having the length of its sides twenty, fifteen and nine centimetre. आपसे कह रहा है एक ट्रायंगल का सेमी पेरीमीटर बताओ, मतलब एस बताना है। हीरोन्स फॉर्मूला याद है ना, चैप्टर नंबर ट्वेल्व, तो ये फॉर्मूला क्या था, A plus B plus C upon में टू। ए की वैल्यू ट्वेंटी है, बी की वैल्यू फिफ्टीन है, सी की वैल्यू नाइन है और डिवाइडेड बाई यहाँ टू आ जाएगा, ठीक है। तो थर्टी फाइव प्लस का नाइन हो जाएगा, डिवाइडेड बाई टू आ जाएगा। अब आप क्या करोगे, यहाँ पर इसमें इसको प्लस करोगे तो फोर्टी फोर अपॉन में टू, फाइनली आंसर आपका ट्वेंटी टू आ जाएगा। तो इसका आंसर आ गया आपके पास सी। क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आ गए हम। यहाँ आपसे क्या कह रहे हैं, the area of an isosceles triangle each of whose equal side is thirteen centimetre and base is twenty four. आपको क्या करना है, एरिया बताना है आइसोसेलेस ट्रायंगल का जिसकी इक्वल साइड्स आपको थर्टीन दे रखी है और उसका जो बेस है वो ट्वेंटी फोर दे रखा है। तो ट्रायंगल का एरिया तो हम हीरोन्स फॉर्मूले से ही बता सकते हैं। उसके लिए मुझे पहले एस चाहिएगा, सेमी पेरीमीटर जो होता है A plus B plus C divided by two, तो thirteen plus thirteen plus twenty four divided by two आ जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर thirteen plus thirteen twenty six आ जाएगा, प्लस का twenty four divided by two, तो सिक्स प्लस फोर टेन और एक फिफ्टी डिवाइडेड बाई टू यहाँ आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब हम अपना एरिया का फॉर्मूला लगाते हैं, वो होता है एस, तो मैंने यहाँ एस लिख दिया, यहाँ आ जाएगा एस माइनस ए मतलब twenty five minus thirteen, S minus B मतलब twenty five minus thirteen again, then S minus C मतलब ट्वेंटी फाइव माइनस ट्वेंटी फोर, ठीक है। अब अगर हम इसे सॉल्व करें तो ट्वेंटी फाइव यहाँ पर आ गया। अब देखो यहाँ पर ट्वेंटी फाइव में से थर्टीन जाएगा तो यहाँ पर कितना बचेगा, ट्वेल्व बचेगा, फिर दोबारा ट्वेल्व बचेगा और यहाँ पर वन बचेगा, ठीक है। इन दोनों ट्वेल्व का एक ट्वेल्व बाहर आ गया और ट्वेंटी फाइव का रूट से बाहर निकालोगे तो फाइव आएगा, क्योंकि वो फाइव का स्क्वायर होता है। ट्वेल्व इंटू फाइव सिक्सटी, इसका मतलब इसका आंसर सिक्सटी आ गया। क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आ गए। यहाँ आपसे क्या कह रहा है, in triangle A B C, A B is equal to A C and angle B is equal to fifty, then angle C is equal to. आपको एक ट्रायंगल दे रखा है ए बी सी है, जिसमें आपको क्या कह रहा है, दो साइड्स इक्वल दे रखी है, कौन कौन सी, ए बी ए सी के बराबर है। उसके साथ साथ आपको एंगल बी भी दे रखा है फिफ्टी डिग्री। अब देखो जब ए बी ए सी के बराबर है तो जो इनके अपोजिट एंगल्स हैं, इक्वल साइड के जो अपोजिट एंगल्स होते हैं वो भी इक्वल होते हैं। तो ए बी का अपोजिट एंगल सी है और ए सी का अपोजिट एंगल बी है, तो इसका मतलब angle B is equal to angle C होगा। ये तो मेरी थ्योरम है। अब एंगल बी फिफ्टी है तो फिर एंगल सी भी फिफ्टी होगा, और मुझे तो क्वेश्चन में एंगल सी ही फाइंड करना है, इसका मतलब एंगल सी का आंसर आ जाएगा यहाँ पर फिफ्टी डिग्री। क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे आ गए। यहाँ आपसे कह रहा है if the difference between two supplementary angle is forty degree then the angles are. कह रहा है अगर दो सप्लीमेंट्री एंगल्स के बीच का डिफरेंस जो है वो फोर्टी डिग्री है, तो सप्लीमेंट्री एंगल तो अभी हम ऊपर करके आए ना, ये वो एंगल्स होते हैं जिन दो एंगल्स का सम कितना होता है वन एटी डिग्री। तो अगर एक एक्स है तो दूसरा फिर एक्स माइनस का फोर्टी डिग्री होगा, ठीक है, और इनका सम कितना होता है वन एटी डिग्री, ठीक है ना। तो यहाँ पर आ जाएगा एक्स प्लस एक्स, इस फोर्टी को मैं उधर ले जाती हूँ तो वन एटी प्लस का फोर्टी, तो two x is equals to में टू ट्वेंटी आ जाएगा। यहाँ से मेरे पास एक्स की वैल्यू आ गई वन वन जीरो डिग्री। तो अगर एक वन वन जीरो है तो दूसरा कितना होगा सेवेंटी, क्योंकि जब हम दोनों को प्लस करेंगे तो वन एटी आना चाहिए ना, तो इसका मतलब इसका आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पर बी आ जाएगा। क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे आ गए। यहाँ आपसे क्या कह रहे हैं, the width of each of five continuous classes in a frequency distribution is five and the lower class limit of the lowest class is ten, the lowest lower class limit of the highest classes. देखो यहाँ आपसे कह रहे हैं कि आपके पास पांच कंटिन्यूअस क्लासेस हैं, ठीक है, उनके बीच का गैप कितना है फाइव है, तो टेन से फिफ्टीन है एक, फिफ्टीन से ट्वेंटी है एक, ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव है एक, ट्वेंटी फाइव से आपके पास थर्टी है एक, और थर्टी से थर्टी फाइव है, हो गई फाइव। कैसे पता चला टेन से ही शुरू करनी है, लिखा है the lower class limit of lowest class is ten, तो ये रही ना सबसे जो छोटी वाली क्लास है उसकी लोअर क्लास लिमिट टेन है, ये आपको दे रखा था, तो मैंने यहाँ से शुरू कर दी और अपनी पांच क्लासेस बना ली, ठीक है। अब वो आपसे कह रहे हैं the lower class limit of highest class, जो सबसे बड़ी क्लास है जो कि ये है, इसकी लोअर क्लास लिमिट क्या होगी, तो वो की थर्टी है। अगर हाईएस्ट क्लास लिमिट पूछता तो थर्टी फाइव होती, तो इसका मतलब इसका आंसर आ जाएगा थर्टी।
क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर 16 पे आ गए। यहाँ आपसे क्या कह रहे हैं, the cost of levelling a triangular field having side 51, 37 and 20 metre at the rate of rupees 3 पर मीटर स्क्वायर। देखो आपके पास एक ट्रायंगुलर फील्ड है, आपको उसको क्या करना है, लेवल मतलब समतल करना है, बराबर करना है। उसकी कॉस्ट आपको दे रखी है, एक मीटर स्क्वायर की कॉस्ट है 3 रुपये, ठीक है। आपको बतानी है कि वो जो ट्रायंगुलर फील्ड है उसमें कितना खर्चा आएगा। तो अगर मुझे उसका एरिया पता चल जाए तो आ जाएगा। अब ट्रायंगल का एरिया तो फिर वही हीरोन्स फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। उसके लिए पहले एस निकालना पड़ेगा जो कि होगा 51 प्लस 37 प्लस 20 डिवाइडेड बाय 2, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा आपके पास 51 और इन दोनों को अगर मैं प्लस करूंगी तो 3 प्लस 2 5 57 डिवाइडेड बाय 2, तो यहाँ आ जाएगा 108 अपॉन में 2, तो इसका मतलब 54 आ गया। अब अगर मैं अपने एरिया की बात करूँ तो वो हो जाएगा एस, ब्रैकेट में आ जाएगा एस माइनस का ए, फिर आ जाएगा एस माइनस का बी और फिर आ जाएगा एस माइनस का सी, ठीक है ना। तो ये 54 ऐसी है, यहाँ पर 3 आ जाएगा। अब 54 में से हम क्या करते हैं, 37 को माइनस कर लेते हैं, तो आपका क्या बचेगा, 17 बचेगा। अब 54 में से 20 को माइनस करेंगे तो 34 बचेगा, ठीक है। अब मैंने क्या किया, 54 के ना प्राइम फैक्टराइजेशन लिए तो 6 इंटू नाइन होगा, 6 नाइन ही होता है। 6 को लिख दिया मैंने 2 इंटू थ्री, 9 को मैंने लिख दिया 3 इंटू थ्री, ये वाला 3 ऐसी है, 17 ऐसी है, 34 को लिख दिया 17 इंटू टू, ठीक है। इन दोनों 17 का एक 17 बाहर आ गया, इन दोनों 2 का एक 2 रूट से बाहर आ गया और 4 बार 3 है तो 2 बार 3 बाहर आ गया। क्लियर है। अब 3 3 जो 9 हो जाएगा और 9 2 जा कितना हो जाएगा, 18 हो जाएगा। अब मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पर डायरेक्ट आपको मल्टीप्लाई करके लिख रही हूँ कि 17 इंटू में 18 कितना आएगा। तो जब हम इंटू करेंगे तो वो आएगा 306, ठीक है। अब एक मीटर स्क्वायर की कॉस्ट 3 रुपये थी, तो इतने मीटर स्क्वायर की कितनी होगी, इसको 3 से गुना कर दो, पता चल जाएगा। तो इसका मतलब 918 रुपीज़ आपके लगेंगे उस पूरे ट्रायंगुलर फील्ड को लेवलिंग कराने में। क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 पे आ गए। यहाँ आपसे क्या कह रहे हैं, if one angle of a linear pair is acute angle then the other angle will be. देखो लीनियर पेयर वो होते हैं जिन दो एंगल्स का सम 180 डिग्री हो, मतलब दो क्या, जितने भी एंगल्स होते हैं उनका सम 180 हो। तो अगर एक एक्यूट एंगल है मतलब 90 से छोटा है तो दूसरा कौन सा होगा, तो फिर वो 90 से बड़ा होगा, तभी तो जाके सम 180 बन पाएगा। अगर आप मान लो एक 80 डिग्री है तो दूसरा कितना होगा, 180 में से इसे माइनस करोगे तो 100 आ रहा है ना, आ रहा है ना एक ऑब्ट्यूज एंगल 90 से बड़ा। तो इसका मतलब अगर एक एक्यूट एंगल है तो दूसरा क्या होगा, मेरा ऑब्ट्यूज एंगल होगा। क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 पे आ गए। यहाँ आपसे क्या कह रहा है, इन ट्रायंगल पी क्यू आर, आपके पास एक ट्रायंगल है पी क्यू आर, साथ साथ बनाते रहो क्योंकि एमसीक्यू क्वेश्चन है, जितनी जल्दी सॉल्व करोगे उतना अच्छा रहेगा। एंगल आर जो है वो एंगल पी के बराबर है, ठीक है, ये दोनों एंगल्स इक्वल दे रखे हैं। साथ साथ आपको क्यू आर फोर दे रखा है और पी आर फाइव दे रखा है, आपको पी क्यू निकालना है। अब जरा आप ध्यान से देखो, यहाँ पर दो एंगल्स इक्वल दे रखे हैं तो फिर उनकी अपोजिट साइड भी तो इक्वल होगी। अभी हम ऊपर एक क्वेश्चन करके आए हैं जिसमें अपोजिट साइड्स इक्वल थी, तो हमने हमने क्या किया था, उनके अपोजिट एंगल इक्वल किए थे, है ना, थ्योरम थी। सेम यहाँ उल्टा भी तो वही होती है, उसका कन्वर्स भी तो होता है। जब हमारे को दो एंगल्स दे रखे हैं इक्वल, तो जो उनकी अपोजिट साइड्स है वो इक्वल होगी। तो ये वाले दोनों एंगल इक्वल है, तो इस वाले की अपोजिट साइड ये है, इस वाले की अपोजिट साइड ये है, तो जब ये फोर है तो फिर ये भी फोर होगा। तो मेरा यहाँ पर डायरेक्ट आंसर आ गया है फोर, कुछ भी सॉल्व नहीं करना था इसके। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पे आ गए। यहाँ आपसे क्या कह रहे हैं, if the side of a triangle are doubled then its area is. देखो यहाँ एक चीज छोटी सी याद रखनी है, अगर किसी भी ट्रायंगल की साइड डबल होती है ना तो उसका जो पेरीमीटर होता है वो भी डबल हो जाता है, लेकिन उसका जो एरिया होता है ना वो क्या हो जाता है, वो फोर टाइम्स हो जाता है। ये याद रखना आप हमेशा, पेरीमीटर डबल होता है और एरिया फोर टाइम्स हो जाता है, तो इसका मतलब इसका यहाँ आंसर आ जाएगा फोर टाइम्स। क्लियर? चलिए सेक्शन ए के हम अपने लास्ट क्वेश्चन पे आ गए ट्वेंटी पे, फिर हमारा सेक्शन ए कंप्लीट हो जाएगा। आपको कोई से भी सिक्सटीन अटेम्प्ट करने हैं एग्जाम में, ठीक है। देखिए लास्ट क्वेश्चन है, a grouped frequency table with class interval of equal size using 250 to 270, 270 not included in this interval as one of the class interval is constructed for the following data. The frequency of the class 370 to 390 is. देखो आपको यहाँ पर एक grouped frequency distribution table construct की गई जो कि स्टार्टिंग हुई 250 से 270, 2020 के गैप से हुई। 270 उसमें इंक्लूड नहीं है, इसका मतलब इसमें 250 से लेके 269 तक के नंबर्स आएंगे, ठीक है। अब आपको ये बताना है जो ये डेटा आपको दे रखा है इसमें 370 से 390 के बीच में कौन कौन से नंबर्स हैं, तो वो फ्रीक्वेंसी आपको बतानी है कितने नंबर्स हैं। तो अगर आप ध्यान से देखो यहाँ पर कोई सा नंबर आ रहा है, इसमें नंबर्स कौन से आएंगे, 370 से 389 तक के नंबर्स आएंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पर कहीं पर भी है ये नंबर, अगर आप ध्यान से देखो मुझे तो अभी तक कोई भी ऐसा नंबर नहीं दिख रहा है, नहीं, इनके बीच में कोई भी नंबर नहीं है, इसका मतलब इसकी फ्रीक्वेंसी क्या आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। अगर कोई नंबर होता है इनके बीच के तो हम वो लिख देते तो फ्रीक्वेंसी उसके अकॉर्डिंग आती है। क्लियर? चलिए इसी के साथ आपका सेक्शन ए कंप्लीट हो गया है Practice Paper 2 का। इंपॉर्टेंट है ये प्रैक्टिस पेपर, ज़रूर कर लीजिएगा इसको आप। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.